Chanakya Niti Chanakya द्वारा निजी ग्रंथ है। इस ग्रंथ का मुख्य विषय मानव समाज को अपने जीवन की हर पहलुओं की व्यवहारिक शिक्षा देनी है। चाणक्य एक महान ज्ञानी थे, जिन्होंने अपनी नीतियों की बदौलत चंद्रगुप्त मौर्य को राजा की गद्दी पर बिठा दिया था। आइए जानते हैं कुछ ऐसी महत्वपूर्ण नीतियाँ जो आपके जीवन के किसी भी मोड़ पर काम आ सकती हैं। दोस्तों, मनुष्य को अपने जीवन में सफलता पाने के लिए ये तीन काम करने में कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए और ना मिले तो ज़बरदस्ती भी इन कामों को आप करेंगे तो आप लोगों को इन चीज़ों को मांगने में शर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, अगर आप शर्म करते हैं तो इसमें आपका ही बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है और यहाँ तक कि इन चीज़ों को न लेने पर आपकी ऐसी तैसी हो सकती हैं। दोस्तों, यह बात बिल्कुल सत्य है। पुरानी मान्यताओं के अनुसार जो व्यक्ति इन चीज़ों को मांगने में शर्म करता है तो उसे कभी भी कामयाबी नहीं मिलती है और ना ही संतुष्टि मिलती है। दोस्तों, आपको बता दें, आचार्य चाणक्य के बारे में आपने सुना ही होगा। आचार्य चाणक्य ने मानव जीवन के लिए कई बातें बताई हैं, जिसे अगर जीवन में मनुष्य अपना लेता है, धारण कर लेता है, तो उसके जीवन में कभी भी सफलता पाने से कोई भी नहीं रोक सकता। दोस्तों, ऐसे में हम आपको बताएंगे वो चीज़ें ऐसी कौन सी है जिन्हें लेने पर यहाँ से मांगने पर शर्म नहीं करनी चाहिए, खासकर एक पुरुष को तो, जिसके बारे में। दोस्तों, वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हम आपसे विनती करते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आप बाद में भूल जाते हैं। इस प्रकार वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अब चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पहला है पति पत्नी का प्यार। दोस्तों, शारीरिक संबंध के तौर पर किसी भी जोड़े को यह गलतियां कभी भी नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, प्रेम संबंधों को मजबूत बनाने के लिए दोनों के बीच सलाह मशवरा हमेशा मजबूती का होना चाहिए। झूठे प्रेम जोड़े एक दूसरे से शर्त कभी नहीं करते हैं और संबंध के दौरान वह कभी भी शर्माते नहीं हैं। उनके बीच में कोई कई महत्व महत्वपूर्ण बातें होती रहती हैं और संबंध के दौरान अगर आप शर्माते हैं तो उनके बीच कोई गैर मर्द या गैर स्त्री अपनी जगह बना लेती हैं। इसलिए संबंधों के दौरान शर्म बिल्कुल भी न करें। बेझिझक होकर प्रेम करने से ही आपकी भलाई है। नंबर दो, भोजन करते समय कभी भी किसी भी मनुष्य को शर्म नहीं करना चाहिए। चाणक्य जी कहते हैं, दोस्तों, जिन लोगों को भोजन करने में शर्म आती है वह अक्सर भूखे ही सोते हैं और यह मुसीबत उनके लिए बड़ी परेशानी का कारण बन जाती है। दोस्तों, भूखा आदमी खुद का शिकार हो जाता है, उनको क्रोध बहुत ही जल्दी आ जाता है, इसलिए उसे पेट भर खाना चाहिए और भोजन करते समय कभी भी शर्म नहीं करनी चाहिए। दोस्तों, नंबर तीन, दोस्तों, गुरु से ज्ञान लेते समय या किसी भी जानकारी को लेते समय कभी भी शर्म ना करें। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार गुरु से ज्ञान लेते समय कभी भी शर्म नहीं चाहिए, क्योंकि जो व्यक्ति ज्ञान लेते समय शर्माता है उसका ज्ञान अधूरा ही रह जाता है और वह व्यक्ति कभी भी सफल नहीं हो पाता। इसलिए कहा जाता है अधूरा ज्ञान आपकी सबसे बड़ी हार होती है। दोस्तों, अब बात करते हैं नंबर चार की, जो कि है उधार का पैसा। दोस्तों, आचार्य चाणक्य के अनुसार किसी भी व्यक्ति को किसी अन्य व्यक्ति को दिया हुआ धन हमेशा मांगने में शर्माना नहीं चाहिए। जो व्यक्ति पैसे मांगने में शर्म करता है वह कभी भी अमीर न हो ही नहीं सकता। ऐसे में आपके उधार दिए हुए पैसे और आपके ही पैसे को मांगने में कैसे शर्म? दोस्तों, वह पैसा तो आपका ही है, इसलिए आप जरूर मांगे। इसलिए चाणक्य नीति के अनुसार आप ऐसी गलतियां बिल्कुल भी न करें। हम उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको अच्छी लगी। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।